दोस्तों, आयुष्मान कार्ड का ई केवाईसी कंप्लीट होने के बाद अगर आपका भी आयुष्मान कार्ड अभी तक पेंडिंग में है तो आप लोग अपने पेंडिंग आयुष्मान कार्ड को अप्रूव करा के आयुष्मान कार्ड को डाउनलोड कैसे करेंगे, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। आयुष्मान कार्ड का पेंडिंग में जाने का केवल एक ही कारण है, मैचिंग परसेंटेज का कम होना। दोस्तों, अगर आपके राशन कार्ड के एंड आपके आधार कार्ड के डिटेल्स में कोई भी मिस्टेक है, मतलब कोई स्पेलिंग मिस्टेक है, तो इस केस में अगर आप आयुष्मान कार्ड को अप्लाई करते हैं तो आपका जो मैचिंग परसेंटेज है वो 80% से कम हो जाता है, जिस वजह से आपका आयुष्मान कार्ड पेंडिंग में चला जाता है। तो दोस्तों, आज मैं आपको आयुष्मान कार्ड का पेंडिंग से हटाने का complete process step by step बताने वाला हूं। अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आपका आयुष्मान कार्ड अप्रूव भी हो जाएगा एंड आप अपने आयुष्मान कार्ड को आसानी से डाउनलोड भी कर पाएंगे। तो दोस्तों, पेंडिंग आयुष्मान कार्ड को अप्रूव कराने के लिए सबसे पहले आपको P M J A Y dot G O V dot in के ऑफिशियल पोर्टल पे चले आना है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों, इस पोर्टल पे आने के बाद आपको राइट साइड में एक ऑप्शन दिखेगा ग्रीवेंस पोर्टल का, आप सिंपली इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करते ही नेक्स्ट आपको कुछ इस प्रकार का प्रीव्यू दिखेगा। इसमें आप नीचे में देखेंगे तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे। दोस्तों, इसमें जो दूसरा ऑप्शन है रजिस्टर योर ग्रीवेंस, आप सिंपली इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद एक ऐसा पॉपअप यहाँ पे खुल के चलाएगा। तो इसमें सबसे पहले आपको यहाँ पे ग्रीवेंस रजिस्टर फॉर्म के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे पीएमजेएवाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, नेक्स्ट आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का एक फॉर्म खुल के चलाएगा, जिसमें आप लोग अपना डिटेल्स को अच्छे तरीके से फिल करके अपने पेंडिंग आयुष्मान कार्ड को अप्रूव करा सकते हैं। तो दोस्तों, इस फॉर्म में सबसे पहले आपको ग्रीवेंस बाय में सबसे पहले आपको यहाँ पे बेनिफिशियरी के ऑप्शन पे क्लिक रहने देना है एंड केस टाइप में आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे ना ही कंप्लेन कर रहे हैं ना ही इंक्वायरी कर रहे हैं, यहाँ पे अपने पेंडिंग कार्ड को अप्रूव कराने के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो आपको इसलिए यहाँ पे रिक्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट है are you enrolled under A B P M J Y, तो इसमें आप लोग यहाँ पे नो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड ओके पे क्लिक कर देंगे, क्योंकि अभी तक मेरा P M J Y card अभी तक अप्रूव नहीं हुआ है। इसके बाद in this case related to hysterectomy, तो दोस्तों इसमें भी आप लोग यहाँ पे नो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, क्योंकि हैस्ट्रेक्टॉमी का मतलब होता है गर्भाशय, जो गर्भवती महिला होते हैं वो होता है। ठीक है, तो आप यहाँ पे सिंपली नो के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे बेनिफिशियरी का डिटेल्स फिल करना है, जिनके कार्ड को आपको अप्रूव कराना है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे उनका नाम फिल करेंगे, जो भी उनका फुल नेम है, उनका जेंडर यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, ईयर ऑफ बर्थ में उनका डेट ऑफ बर्थ का ईयर क्या है वो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट करेंगे, उनका मोबाइल नंबर मतलब कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे फिल करेंगे, स्टेट में उनका स्टेट को सिलेक्ट करेंगे, डिस्ट्रिक्ट में उनका डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे, एड्रेस में उनका फुल एड्रेस जो भी है, विलेज, पोस्ट, थाना जो भी है, आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग फिल कर देंगे। इसके बाद लास्ट में अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो वो यहाँ पे फिल कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप यहाँ पे खाली भी छोड़ सकते हैं। ईमेल आईडी को फिल करने के बाद आप नीचे आएँगे तो यहाँ पे आपको ग्रीवेंस डिटेल्स को फिल करना पड़ेगा। दोस्तों बेसिकली आपसे यहाँ पे ये पूछा जाता है कि आप यहाँ पे ये जो ग्रीवेंस का फॉर्म है आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं एंड क्यों अप्लाई कर रहे हैं। तो इसमें सबसे पहला ऑप्शन है ग्रीवेंस अगेंस्ट। तो इसमें से आपको एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना पड़ेगा जिसके माध्यम से आप अपना आयुष्मान कार्ड को अप्रूव करा सकते हैं। इसमें कई सारे ऑप्शन है, hospital, insurance company, CSC centre and नीचे में आप देखेंगे तो यहाँ पे लेवल वन नोडल ऑफिसर, ये सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों मुझे अपना कार्ड पीएमजेवाई के थ्रू अपना आयुष्मान कार्ड को अप्रूव कराना है तो यहाँ पे हम लोग पीएमजेवाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, लेकिन इस ऑप्शन में पीएमजेवाई का ऑप्शन नहीं है। तो दोस्तों इस केस में आप लोग यहाँ पे अदर्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड ग्रीवेंस अगेंस्ट में आप यहाँ पे पीएमजेवाई टाइप कर देंगे। इसके बाद आप अपना स्टेट को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, फिर अपना जिला को सिलेक्ट करेंगे एंड नीचे आके नेचर ऑफ ग्रीवेंस में आप लोग यहाँ पे पेंडिंग आयुष्मान कार्ड टाइप कर देंगे। क्योंकि हम लोग पेंडिंग आयुष्मान कार्ड को अप्रूव करने के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे पेंडिंग आयुष्मान कार्ड टाइप कर देंगे। उसके बाद एक ऑप्शन दिखेगा ग्रीवेंस डिस्क्रिप्शन का। दोस्तों ग्रीवेंस डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स में लिखना पड़ेगा कि, कि आपका आयुष्मान कार्ड क्यों पेंडिंग किया है एंड क्यों आप अप्रूव कराना चाहते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे लिख सकते हैं hello sir my name is this, आपका जो भी नाम होगा वो लिख देंगे, अपना आधार कार्ड नंबर लिख देंगे एंड उसके बाद आप लिख देंगे कि सर मेरा आयुष्मान कार्ड पेंडिंग चला गया है कुछ मिस्टेक्स के कारण, आपके नाम में जो भी गलती होगा वो आप बता देंगे। एंड उसके बाद आप लिखेंगे कि सर मेरा आयुष्मान कार्ड का बहुत ही ज्यादा जरूरत है, प्लीज आप मेरे आयुष्मान कार्ड को जल्द से जल्द अप्रूव कर दें। ऐसे आप अपने लैंग्वेज में सही तरीके से लिख देंगे, ठीक है। इसे सही तरीके से लिखने के बाद नीचे आएँगे तो आपको यहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट्स को आप पीडीएफ फाइल, जेपीजी फाइल, किसी भी फाइल में आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट्स में आपको ज्यादा कुछ अपलोड नहीं करना है, आपको यहाँ पे सिंपली अपना आधार कार्ड को अपलोड कर देना है एंड अपना राशन कार्ड को अपलोड कर देना है। एंड जो आपका स्टेटस शो कर रहा है पेंडिंग का आयुष्मान कार्ड के पोर्टल पे, उसका स्क्रीनशॉट करके आप यहाँ पे उसे भी अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना आवाज को रिकॉर्ड करके या फिर अपना एक वीडियो बना के उसे भी अपलोड कर देंगे। वीडियो में आपको ज्यादा कुछ बोलना नहीं है, आपने जो भी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिखा होगा सर मेरा नाम ये है, मेरा आयुष्मान कार्ड इस वजह से पेंडिंग में चला गया है, मुझे आयुष्मान कार्ड की काफी जरूरत है, प्लीज आप लोग मेरे आयुष्मान कार्ड को जल्द से जल्द अप्रूव कर दे, ऐसा करके आप बोल दीजिएगा, ठीक है। अपने वीडियो या ऑडियो के माध्यम से जो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं वो आप करके यहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा। सब कुछ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे लास्ट में एक डिक्लेरेशन का ऑप्शन दिखता है, आप इस पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद आपको यहाँ पे लास्ट में सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके फोन नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, तो आप लोग उस ओटीपी को फिल करने के लिए ओके के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अपना ओटीपी को यहाँ पे फिल करेंगे एंड वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही जो आपका आयुष्मान कार्ड का रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एक रेफरेंस नंबर दे दिया जाएगा, जिसे आपको प्रिंट आउट करके अपने पास रख लेना है या फिर आप अपने मोबाइल में सेव करके रख लेंगे, ताकि आप लोग अपना आयुष्मान कार्ड के पेंडिंग रिक्वेस्ट के स्टेटस को आप अपने खुद से चेक कर सके। तो दोस्तों इसके स्टेटस को चेक करने के लिए आपको फिर से P M J Y dot G O V dot in के ऑफिशियल पोर्टल पे चले आना है। फिर से आप यहाँ पे ग्रीवेंस पोर्टल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे राइट साइड में एंड उसके बाद नीचे आके यहाँ पे जो थर्ड वाला ऑप्शन है ट्रैक योर ग्रीवेंस, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करते ही आपसे आपका यूजीएन नंबर मांगा जाएगा जो आपको सबमिट करने के बाद मिला था। आप उस यूजीएन नंबर को यहाँ पे फिल करेंगे एंड सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो स्टेटस है वो यहाँ पे शो करने लगेगा। तो दोस्तों अगर आप लोग इस प्रकार से अपने पेंडिंग आयुष्मान कार्ड को अप्रूव कराने के लिए ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो आपका आयुष्मान कार्ड 100% अप्रूव हो जाएगा। फिर भी अगर आप लोगों का प्रॉब्लम इस प्रकार से सॉल्व नहीं होता है तो आप लोग आयुष्मान भारत के टोल फ्री नंबर पे कॉल करके अपना प्रॉब्लम को बता के अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इनका टोल फ्री नंबर यहाँ पे तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे दो नंबर दिया हुआ है, पहला ये एंड दूसरा ये। यहाँ पे आप किसी भी लैंग्वेज में बात कर सकते हैं, हिंदी, इंग्लिश, कन्नड़ा, तेलुगु, तमिल। तो दोस्तों ये जो दोनों सोल्यूशन है बिल्कुल लीगल एंड वैलिड है। अगर आप लोग इसको फॉलो करते हैं तो आपका पेंडिंग आयुष्मान कार्ड अप्रूव हो जाएगा। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक, comment एंड शेयर जरूर करिएगा एंड इसी प्रकार के और भी इंफॉर्मेशनल कंटेंट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thanks for watching my videos and जय हिंद, जय भारत।